अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने वाले हैं सोयाबीन का pulao, जो बहुत ज़्यादा जल्दी और आसानी से बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त और अच्छा लगता है। ये कम सामान में ही तैयार हो जाता है। तो आइए चले देखते हैं कि इसके लिए क्या सामान चाहिए। कूकर ले लिया है, कूकर में हमने तेल डाल दिया है और इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे, जिसमें ज़ीरा है, लौंग है, काली मिर्च है और एक तेज़पत्ता है। अब इन्हें हल्के हाथ से चलाते हुए पकाएंगे जब तक ये अपना कलर चेंज करते हैं। अभी इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज जैसे ही गोल्डन ब्राउन होगी हम इसमें बाकी को और सामान डालेंगे। तो प्याज को अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। प्याज को धीमी आंच पे ही पकाएं, ज़्यादा तेज़ ना करें। जब ये अच्छे से हो जाए अब हम इसमें बाकी का सामान डालेंगे। अब ये प्याज हो चुकी है, आपको दिख रही होगी। अब हरी मिर्च डालेंगे जो हमने कट करके रखी थी। हरी मिर्च को थोड़ी देर इसमें चलाएंगे। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर को जब तक हमें पकाना है जब तक वो सॉफ्ट ना हो। जब वो सॉफ्ट अच्छे से हो जाए तब हम इसमें सोयाबीन डालेंगे। सोयाबीन को मैंने कुछ देर पहले भिगो दिया था और उसका पानी अच्छे से निकाल दिया है। निकाल कर हम सोयाबीन को इसी में पकाएंगे। सोयाबीन जब अच्छे से इसमें फ्राई हो जाए तब हम इसमें बाकी सामान डालेंगे। अभी सोयाबीन हमने डाल दी है। सोयाबीन को अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि अच्छे से तेल में फ्राई ना हो जाए, अच्छा सा अपना कलर नहीं ना ले आए, हम इसमें बाकी सामान डालेंगे। अभी ये सोयाबीन अच्छे से इसमें फ्राई हो रही है। आप चाहे तो इसमें सब्ज़ियाँ भी अपनी मनपसंद डाल सकते हैं, जैसे मटर, गाजर या जो भी आपको पसंद हो। मेरे पास सोयाबीन थी इसलिए मैं सोयाबीन के ही pulao बना रही हूँ। ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। ये अच्छे से भुन चुकी हैं, टमाटर भी हमारे कुक हो चुके हैं और सोयाबीन भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें मसाले डालते हैं। मसालों में हमने चाहिए आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला और जायके के मुताबिक नमक। अब इसे डालकर हम अच्छे से भूनेंगे। जब ये भुन जाए तो हम इसे बाकी का सामान डालेंगे। ये अच्छे से भुन रहा है, तो ये भुन चुका है। अब इसमें मिर्च का अचार डालेंगे। मिर्च के अचार से इसमें थोड़ा सा अच्छा जायका आ जाता है, जो हमें फ्लेवर बिरयानी वाला देता है। तो ये डाल के अच्छे से चलाएंगे। फिर हम इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे। तो देखिए अच्छे से हो चुकी है। तो अब हम इसमें दो गिलास पानी डालेंगे। हमारे एक गिलास चावल है तो एक गिलास में हम दो गिलास पानी डालेंगे। ये हमने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब हम एक गिलास पानी और डालेंगे। पानी डालने के बाद हम पानी में पानी को ढक के उबालने तक पकाएंगे। कभी भी ठंडे पानी में चावल ना डालें, उससे चावल ऐंठ जाता है। चावल को हमने कुछ देर पहले भिगो के भी रखा था। हम मैं ढक्कन खोल के दिखाती हूँ। पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। देखिए कितनी अच्छी तरह से पानी उबल रहा है। अब हम इसमें अपने भीगे हुए जो हमने भिगो के रखे थे वो चावल डाल देंगे।
ये हम चावल डाल के अच्छे से इसमें चला देंगे।
चलाकर हम इसे अच्छे से नमक अपना चेक कर लेंगे, नमक हमारे हिसाब का है या नहीं है,
क्योंकि पकने से पहले ही चावलों में नमक डल सकता है, उसके बाद हम नहीं डाल सकते। तो इससे पहले हम नमक चेक कर लें। हमारे चावल में बिल्कुल हमारे हिसाब का नमक है। तो अब हम इसमें कवर कर देंगे।
कवर करने के बाद हमें इसमें दो सीटियाँ लगानी हैं। जब दो सीटियाँ आ जाए तो फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसी के प्रेशर में इसे पकने देंगे। जब ये पक जाएगा तो हम इसे दिखाएंगे। तो अब ये सारा प्रेशर निकल चुका है। अब हम आपको खोल के दिखाते हैं। ये चावल हो चुके हैं, मैं आपको चला कर दिखाती हूँ। देखिए कितने खिले खिले और बिखरे हुए चावल बने हमारे, जो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। तो देखिए कैसे खिले खिले हमारे चावल बने हैं, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। आप ये रायते के साथ, सलाद के साथ, जिस चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। मेरी ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं।